हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है क्लाइमाक्स डी पर गाइस आज से हमारा चालू होता है इंडिपेंडेंस डे वीग जिसमें बैक टू बैक बॉलिवूड ओल्ड न्यू मुवीज हम कवर करने वाले हैं सो ये वी काफी मज़ेदार होने वाली है इसलिए मेक शूर कि आप सब हमारे साथ इस वी को इंजॉय करें शुरुबात करते हैं वन अफ दा फेमस लीड अक्टर अक्षे कुमार की फिल्म मिशन मंगल जो की ट्रू स्टोरी पर बेस्ट है अगर आपने इस स्टोरी देखी है तो आप जानते होंगे कि मूवी में इसरो के साइंटीस के एफट्स को दर्शाय गया है कि कैसे उन्होंने इस मार्स मिशन को अंजाम दिया और अपना देश बना the first country to do in the first attempt जो की काफी प्रावड वाली बात है सो बिना टाइम वेस किये मूवी देखते हैं मूवी की शुरुवात होती है 2010 बैंगलूरू इंडिया से जहां हमारी मुलाकात होती है तारा शिंडिया और उसके फैमिली से तारा घर के कामों में विजी थी क्योंकि आज उनकी मेड कांता भाई नहीं आई थी तारा का हस्बन सुनिल स्टॉक मारकेट में कां करते थे और उनके दो बच्चे अनन्य शिंडे जो आज के टीनेजर्स की तरह फोन में विजी रहती है और दिलिप शिंडे जो म्यूजिक कंपोजर बनना चाता था एंड एयर रहमन का बहुत बड़ा फैन था इसके अलावा हमें तारा की फादर इन लौ धनरा शिंडे से भी मिला आ जाता है जो चल नहीं सकते थे एनिवे तारा रेडी वगेरे होकर अपने कांग ले निकलती है जहां हमें पता चलता है कि तारा इजरो में जी एसल भी फैट बॉय जिसका नाम मोटा बच्चा रखा गया था उसमें प्रजक्ट डिरेक्टर की रिस्पॉंसमेट यह निभा रही थी तारा कंट्रोल रूम के सभी साइंटीज के पास जाकर फाइनल चेक कर आती है इसी वीच हम मिलते हैं चंदरेश सिंग से जो की इजरो के डिरेक्टर थी और उनके साथ एक गवर्मेंट ऑफिसर आते हैं इस रॉकेट का लाँच देखने के लिए गवर्मेंट ऑफिसर उन स से कनेक्टेट थे गवर्मेंट ऑफिसर और डिरेक्टर आपस में बात कर रहे थे कि तभी उन्हें गुनगुनाने के आवाज आती है उसने पर डिरेक्टर कहते हैं कि जीने सैंटिस थोड़े पागल ही होते हैं इस तरह हमारी मुलाकात होती है रापकेश धवन से जो कि ली सभी सैंटिस रेडी रहते हैं कि अचानक प्रपॉल्शन कंट्रोल की साइंटिस तारा से कहती है कि टर्बो पंप का टेंपरेचर काफी हाई है अगर लॉंच के तो मैल फंक्शन हो सकता है इस पर तारा कहती कि शायद स्री हरी कोटा के गरम मौसम की वजह से हो सकता है और फ कर रहे हैं और बटन दबाते ही रॉकेट सेल डिस्ट्रक्ट हो जाता है गर्मेंट ऑफिसर यह देखकर वहां से गुस्से में चले जाते हैं दुसी तरफ राकेश दुखी हो कर गुंगुनाते हुए सामने रखी लड़ू खाने लगते कि तभी वहां तारा आती है और अपने परे दिन सभी न्यूस चैनल में यह बात फैल गई एंड सभी लोग पैसा वेस्ट होने और लांच फेलियर से नाराज थे इसलिए गवर्मेंट राकेश की उपर इंक्वारी बैठा दिया है इंडियन स्पेस कमिशन के हैड राकेश से कोशिन पोस्ते हैं कि अलारम के बाव और राकेश दोनों हैरान होते इतने में रूपर देशाई कहते हैं कि क्यों सब मेकिन इंडिया प्रजेक्ट करना हमें भी बाकी देशों की तरह नासा से बौरो करके बिल्ड करना चाहिए यह सुनकर राकेश बीच में टोकते हैं और कहते हैं कि सार हम साइंटिस है देर इस नो साइन्स विटाट एक्सपरिमेंट्स लेट्स में इंडिया सब्सक्राइब कुछ नहीं सुनती अब क्योंकि गवर्मेंट जॉब है इसने निकान ली सकते यह राकेश को फैट वाइप प्रोजेक्ट से हटा कर मार्स मिशन में ट्रांसफर करते हैं ताकि वह खुद ही स应स्ति इसने लाकेश साइन्स प्रॉप स्सक्सिंट करते हैं कि उस्ते ह्पीज के लिए डर्फा ताह मुसलिन से चीज़े देखने लगा था तभी वहां तारा आती है और सिट्वेशन हैंडल करने लगती है अगली सुबह हम देखते हैं कि राकेश मार्स वाले ओफिश में जाता है जो कि साफ दिखाए दे रहा था कि ऑफिस क्लीन ही नहीं है वहां कभी सही से वक्त नहीं हुआ आफिस में राकेश को एक बिल्ली मिलती है और वो उसे बाते करता रहता है जहां हमें मार्स के बारे में जानकरी मिलती है कि वहां टाइम स्लो हो जाता है वो बात करी रहा था कि इतने में तारा आती है जिससे बिल्ली डर के भाग जाती है वो अपने गलतियों के दुबारा अभी भी नई बनी है इस पे तारा कहती है कि गया सफ करके बनाओ तेल तो गरम है तारा वापिस आकर टीवी निउस देखती है जिसमें मार्स और अर्थ के बारे में बात चल रही होती है इसी दोरां सुनिर और दिलिब में अगें इसलामिंग ठीक्स के चलते जगड़ा होता लेकिन तारा का फोकस पूरा टीवी में होता है इसी बीच मेड आके उसे अप्रिशेट करती है कि उसका एडिया काम आया पूरी देखकर तारा को एडिया आता है और वो सीधा इजरो के लिए निकलती है इजरो पहुंसने के बाद तारा अमरिकन के नेवल लांच जो 2013 में ह होगा यह खबर राकेश को बताती है प्लस उसका कहना था कि हम प्यास सिल्वी में जा सकते हैं नहीं करते क्योंकि प्यास सिल्वी की फ्यूल केंपसिटी काफी करम है इसलिए वो सुप चांद तक ही दा सकता है तो अपने बात में रहती और अपना एडिया उन्हें बताती ह बड़ चंदरेश के और्डर पे तारा विज्वल दिखा के सब को बताती है कि मार्स में पहुंचने के लिए उन्हें अर्थ के ग्रैविटेशन फोर्स को पार करना पड़ेगा इसलिए वो प्यासिल्वी रॉकेट यूस करेंगे जो सेटलाइट को अर्थ के और्बिट में चीज़ जल्दी करना जरूरी है क्योंकि तीन साल में एक बारी मार्स अर्थ की क्लोज आता है तैनि 24 सब्टमबर को इसलिए महां तक पहुंचने के लिए ग्यारा महिने पहले लॉकेट लॉंच करना है रूपर देशा है कि इन्टेफेरेंस से तारा कहती है कि यह होमें थे पर बेज़े इस पर रूपर कहता है कि यह त्योरी आउट्डेटेड़ है प्लस यह सेटलाइट वेड़ भी हैंडल नहीं कर सकता यह बाद से चंद्रेश भी वाकिफ थे इसलिए वह मना करते हैं क्योंकि बज़ट भी कम था लेकिन राकेश उन्हें मुटिवेट करते हैं इसमें भी आपेश और निmembr it को देने के लिए निखुए अभी राकेश साहय को टीम देनेके बोलता हैं वह यह एक्सपिरियंस कम हो लेकिन जभी इसमें सबसे पहले वर्शा पिल लैए लाइट वेट सैटलाय डिजाइनर और पेलोड एक्सपर्ट है वर्षा अपने घर के छोटे स्पेस में बड़ी बड़ी चीजे आसानी से वॉल में फिक्स कर देती थी पर फिर भी उसे अपने मदर इंड लॉ से टॉंड सुनना पड़ता था क्योंकि वो एक बच्चे को कंज फिर नहीं कर रहे थी दूसरी है कृतिका अगर्वाल जो नैविगेशन एक्सपर्ट हैं अपने हस्बं रिषी के लिए इसके अलावा हम यह भी देखते है कि क्रितिका को ड्राइवंग लैसे जाहिए जिसके रहीए द्रिवाइंग सीख रही थी और क्रितिका से ज्यादा टीचर परिशान था थर्ड होती है नेहा सिदिकी जो स्पेस्क्राफ अटोनोमी डिजाइनर है फिर भी स्ट्रगल कर रही एक अच्छे रेंड के घर के लिए जो उसे नहीं मिल रहा विकॉज अफ इस्लामिक डिलिजिन एंड डिबोर्स फॉर्थ एका गांधी जो प्रपोर् से दूर रहना है एंडिवे लास साइंटिस अनंत अयंगर जो स्ट्रक्चर इंजिनियर है एंड टीम पे काफी एजट परसेंज जो अपनी वाइव की साथ तिरुपती की यातरा में जाना चाते थे जुनियर साइंटिस की लिस्ट देकर तारा काफी अपसेट होती है क्यों पंडिर जी ने मंगर से दूर रहने के लिए कि इतने में वहाँ एका आती है जिसी देकर परमेश्वर उस पर खो जाता है और मिशिन में रहने का प्लान करता है तो उसके बाद क्रिदिका इंवर्शा आते हैं लास मिस्टर आयंगनर आते हैं रोड सा कंप्लेइन करते देन हमें एक चोटा सा सीन दिखाए देता है जिसमें तारा अपने बेटे दिलिप को मास तक पहुंचने का लॉजिक एक्स्पेंड करती है यो यो टॉय यूज़ करके लस दिलिप को ऐसास दिलाती है कि हमें हमेशा औरजिनल रहना चाहिए हमारा ये टेक्निक नया है जैसे देयार रहमान जो दूसरे से सीखा मोटिवेट हुआ लेकिन अपना रास्ता खुद बनाया नेक्सीन में हम देखते हैं कि एका तारह से कह रही है कि फ्यूल वेट फिफ्टीन हंडेट केजी लगेगा बट आप चाहरे हैं कि सेटलाइट को ओवरॉल वेट फिफ्टी केजी से जादा नहीं होना चाहिए इस पर दारह कहती है कि फ्यूल एट फिफ्टी केजी कर दू जो कि एका के लिए काफी कंफूजन क्रेट करता है विकास इतने कम फ्यूल में रॉकेट बांगलादेश में जाके गिरेगा उसे तरफ मिस्टर आयंगर दीरे दीरे चल के अनिंट मिनिट्स लगें और तक तक सैटलाइट डिस्ट्रॉई हो जाएगा इसलिए सैटलाइट को खुद रिपेर करना पड़ेगा एंड हमने ऐसा कॉम्प्लेक्स प्रग्रामिंग पहले कभी नहीं कि इस पर आकेश कहते हैं कि पहली बार व्यार गॉना डूइट कम उन नहीं थी और बर्शा के पास सैटलाइट को कम बेट करने का एडिया नहीं आ रहा था इन सब प्रॉब्लम्स को फेस करते हुए राकेश सब कुछ चीज़ें कर रहे थी कि तभी वहां इस दो की डेक्टर चंद्रेश आते हैं और मिशिन कैंसल करने के लिए बोलते हैं क्यों और सुनील को फैमिली के साथ लेकेशन बनाने के लिए उटी में जाने की बात करती है इस उनकर दिलिए तारा को ऐसा ना करने के लिए कहता है लेकिन तारा डिसाइट कर चुकी थी सींसी प्रोदर हम देखते हैं कि राकेश अगेन रूबर्ट के सेमिनार की वीच में जाता और अब्दुल कलाम का पुराना फोटो दिखा के सब को मोटिवेट करते हैं कि इंडिया का पहला रॉकेट टुकड़ों में ले जाया गया और पुराने चर्च के पीछे जाकर एसंबल किया गया कैसे करेंगे यह नहीं बता लेकिन करेंगे इतने में रूबर्ट कहता है कि मिशन का सक्सेस रेट सिर्फ वन परसेंट है इस पर राकेश एक जोकिंग अक्ट करके अब्दुल कलाम का वर्ट्स याद दिलाते कि अगर 0.001 परसेंट भी अगर चांस है तो स्टिल हमें आगे बना चाहिए इस उनका चंदेश और बाकिसा मोटिवेट होते हैं एंड एक हस्बेन वे के साथ IVF करा क्या ही थी क्योंकि मार्स मिशन बंद हो गया था इन शॉर्ट को माँ बनने वाली है नेक्स सीन में हम देखते हैं कि कृतिका जो ड्राइविंग सी कृती उसे आर्मी की तरफ से कॉल आता है जहां उसे पता चलता है कि उसका हस्बेन का किसी और किस इसलिए उसका यहां एका अपने सिस्टेम में बैटके नासा के लिए रज्यूम एप्लिकेशन देती है इसे परमेश फ्लर जो पीछे बैटके देख रहा था इस बार में पूसता है इस पर एक होती है कि तभी उन दोनों को प्रोजेक्ट रियक्टिवेट होने का कॉल आता से कहती है कि आप स्ट्रक्शलर डिजाइनर है साइटलाइट को हलका बनाना और बजट में फिक्स करना आपका काम है सुप्लीज करिए मार्ज जैनी खबर अब न्यूस में फैल गई ती जिसमें एक न्यूस रिपोर्टर मार्स मिशन का मजाक उड़ाता है सबी लोग अपन से कहते हैं कि दो दिन में का मोटिवेशन कम हो जाएगा बन और में तुरुपति जाओंगा इस पी भर्षा कहती है कि मैं तो बात करूंगी अगले सीन में हम देखते हैं कि वर्षा अपनी प्रेगनेंसी वाली बात तारा से कहती है जिससे थोड़ा नराज होती है क्योंकि जब उसे वर्षया को हटाना पड़ेगा तब ही वहां राकेश आता है और मिशन का क्या नाम रखे यह पूसता है और वर्षया का रिप्लेस्मेंट के बारे में जानने की बाद राकेश मोटिवेशन से कहता है कि एक साइंटीज प्रेगनेंट है और उसे देश के सबसे इंप सिर्फ एका रूबर्ट दिसाय से मिलती है ताकि वो नासा के साथ कम करें ना कि मार्श प्रोजेक्ट में ऑफिस से निकलने के बाद उसे परमेश्वर दिखाए देता है जिससे एका उसे पीछे पड़े रहने की बात करके उसे टॉंट मारती है और सारी टीम काम को लेके ड हम दवाज जा रहे थे कहते हैं कि यह बहुत अच्छे साइंटिस हैं लेकिन तुम्हारे लिए मार्श एक ड्रीम है इनके लिए 925 जॉब इनका यह एटिटूट बदलना ज़रूरी है तारा यह सोचते वे घर जाती है कि उससे सुनिल गुसे में दिखाए देता है क्योंकि हैर पाटे में वो अनिन्या से मिलते हैं जहां सुनिल भी डांस करते हैं वापिस घर आते समय सुनिल अपने बचपन की दिनों को याद करते हुए कहता है कि दोस्ट वे अधर डेस इसे तारा को टीम मोटिवेशन का एडिया आता है अगले दिन तारा पूरे आफिस को सब्सक्राइब करने लगते हैं जिसके चलते आज वो साइंटीज बने और वह के खाते हुए ओवर टाइम करने के लिए मान जाते हैं यहां को भी रिशी याद दिलाता है कि मार्श उसके लिए एक मिशन है जिससे पूरा करने की रेस्पूर्स प्रेटी उसकी है सेम आर्मी इसे की बात सुनके क्रितिका ओफीस जाती है तो देखती है कि सभी लोग ओफिस को रिन्वेट कर रहे हैं फुल अन एनर्जी और मस्ती के साथ क्रिदिका भी उनके साथ जॉइन करती है दिरे दिरे ओफिस में पूरे कंप्यूटर सिस्टम लग जाते हैं जिससे राकेश भ करते हैं कि सेटलाइट को लाइट वर बनाने के लिए प्लास्टिक बेस्ट है क्योंकि ऑशन के अंदर पड़े रहे कर एक्स्ट्रीम कोल्ड और हीट सेहन करने के लाइक बन चुके हैं अभी वर्षा एडिया देती कि इसमें अगर अलुमिनियम भी अगर मिला दिया जाए तो यह और लाइट बनेगा वो इस सीच को टेस्ट करते हैं टेस्ट सेक्सफुल रहता है जिससे मटेरियल कॉस्ट भी कम हो गया अगले सिन में राकेश एका पर चिलाता है क्योंकि ट्राजेक्टर बात अभी भी पूरा नहीं हुआ था एकॉर्डिंग टू एका 850 kg फ्यू में बने बोट का साइन दिखता है यह देखे एकदम शौक होती और अगले दिन हसते हुआ अपने सेटलाइट डिजाइन के बार में बताती है कि वह सेटलाइट की सोलार पैनल और एंटीना को ऐसे फिट करेंगे जिससे सेटलाइट से चलेगा बिल्कुर सेल शीप की तरह इस फ्यूल भी बचेगा कि देखर सभी एका को प्रेज करते हैं और आइडिया सुनके राकेश भी एका को गले लगाते हैं जिससे परमेश्वर थोड़ा अनकमफोटेबर होता है पर एक प्रॉब्लम है जो तारा बताती है यह एंटीना की वज़े से सेटलाइट चौड़ एका जो यह सब देख रही थी परमेश्वर को लेके फ्रेश एर के ले जाती है जहां हमें पता चलता है कि एका और्फनेज में पली बड़ी है मीनबाइल आफिस में सब डिसकस कर रहे थे कि एंटीना फिक्स करने के लिए मटेरियल फ्लेक्सिबल कैसे किया जाए इसमें न कि अगर गुष्णा होते हैं और जान बुझकर उसकार की सामने के इसे सबी लोग उसाद में को मारने लगते हैं और वो दोनों हसते में वहां से चले जाते हैं यहां तरह और राकेश चंद्रेष से बात करते हैं जोनें बताते हैं कि उनका प्रज्वेट जा रहा है सेवे मान जाते हैं कुछी दिनों में रिव्यू कमिटी आती है और पूरा प्रजेक्ट देखकर ग्रीन सिगनल देखती है प्रस्वर्षा के डिलीवरी भी हो जाती है और हॉस्पिटल में रहे कर भी काम करने लगती है यहां वर्षा पूरी तरह ठीक होने के बाद लगा रहा था सेप्टी के लिए इसमें वर्षा कहती है कि एक बैटरी लगा क्योंकि सैटलाइट 24 मिनट्स एकलिप्स मोड में रहेगा अब सैटलाइट प्रडक्शन के रेडिया इस तरह हस्ते खेलते सभी सैटलाइट को प्रेडियूस करते हैं फाइनली सैटलाइट सब्सक्राइट करें रात में अपने घर वर्ग कर रही थी तेकिन कंप्यूटर हैंग हो जाता है रिशी यह देखकर जो हॉस्पिटल से घर आ चुका था कंप्यूटर से अनौफ करता है जिससे सिस्टम वापिस वापिस हो जाता है कि आयनी की शिप्स जिसम मोबाइल सेंट को ट्रैक करेगा अलग-अलग देशों से वह अभी तक पहुंचा नहीं है इस पर इशी कहता है कि आयन है पहुंच जाएगा बहुत जल साइंटिस के उपर दूसरी प्रॉब्लम आ जाती है वह यह कि हर जगा खराब मौसं था इवन बेया वंगाल में भी जहां से रॉकेट का बफर है फाइव नमबर तक लॉंच कर सकते हैं यह देकर चंदरिश कहते हैं कि ठीक है फॉर नौव मिशन स्टैंडबाई आप लोग आराम करो ड्रिंक वगर एंजॉय करो सभी लोग बैटके बार में ड्रिंक करते हैं जिसमें राकेश रॉकेट को लेके दुखी होता है खेर दुखी मंद से सब मेट्रो में बैटते हैं कि वहाँ भी मिशन का न्यूस चल रहा था जिससे राकेश इरिटेट होकर टीवी में अपना कोड रखता है और यह देकर वहाँ खड़े पैसंदर उससे लात मारता है जिससे एक और बाकी सारी लड़कियां उन लड़कों क मारने लगते हैं डरके मारे लड़के महां से बाग जाते हैं वे बारिश लगा गिरता रहता रुकने का नाम यह नहीं ले रहा था सबी लोग यह देकर दुखी थे और यहां तारा भी अपने घर में बैठके प्रे कर रही थी तेकर दिलिव उनसे पूसते हैं कि साइंटिस लीरिक से किताब बदलने से पावर कम तो नहीं होगी सो जस प्रे टुद पावर नॉट दे नाइन्थ डे में राकेश और बाकी सब देखते की बारिश नहीं रुक रहा प्लस मिस्टर चंद्रेश कोई और रास्ता के बारे में पूसते हैं अपने कार में बैटके नहीं लगते हैं कि तभी बारिश रुक जाता है और दूप आने लगता है वापिस दौड़ते हुए आते हैं और मिशन रेक्टिवेट करते हैं दैन अगेंड पंडिट जी आते हैं पूजा वगरे करते हैं राकेश सभी से गो और नो गो पूसते हैं और रॉकेट सक्सफुल और फायर करते हैं और उनका फायर फेल हो जाता है जिससे सेटलाइट सेम पाथ में घुमने लगता है राकेश यह देखकर गुस्ता होता है क्योंकि बफर नहीं है और फ्यूल भी खम है इस पर एका कहती है कि एक फायर करने के लिए फ्यूल है बट टाइम पर कैसे फ्यूल सेनर्जी से चल रहा होता है नाइन मंस तक सेटलाइट अच्छी तरह मूफ करता है कि सड्विट करता है या इस सोलार रिडियेंशन और इस्ट्रॉइट के साथ इसे कंट्रल रूम का कम्मणिकेशन रॉकेट की साथ ने हैरी इक इसे तोढ़ गर में सो रही थी उस ये कि बैकप सिस्टम कभी भी फेल हो सकते हैं और सेटलाइट भी लास्ट 24 मिनिट से हैंग बोड में है यह सुनकर क्रिटिका सेटलाइट के मेन पावर को ओफ करती है और दुबारा आउन करती है जिससे सबी लोग शौक हो जाते हैं और सप्राइजिंग रिशी का आइडिया काम आता है कम्मिनिकेशन होता है और साइंटीज को पता चलता है कि रॉकेट की स्पीड बहुत ज्यादा हो गया स्टॉम की वज़े से सभी लोग क्रिटिका को प्रेज करते हैं अब क्यूंकि सैटलाइट थोड़ा ओफ ट्रेजक्ट्री होता है इसलिए एक राइट थ्रश स्पीड कम करना होगा एंगर अगर अजसल नहीं हो तो सेटलाइट मार्श को पार कर जाएगा सब करना हो जाएगा बट फिर भी 30 मिनिट गुजर जाते हैं और कोई मुवेंट नहीं दिखता जिससे राकेश दुखी हो कर जाने लगता है कि तभी बीप की साउंड आता है और हम देखते हैं कि सेटलाइट मार्स की पीछे से आता है और सिगनल भेजने लगता है यह देखर ताहरा इंफॉर्म क को इस कामयावी के लिए विश्योस मिलते रहते हैं प्लस रूपर देशाई भी हैपी रहते हैं और कहते हैं कि नासा से कॉलाबरेशन के कॉल आ रहे हैं फिल्म के एंड में मिजरो के 17,000 साइंटिस और इंजिनियर्स के एफट्स को दिखाय जाता है प्लस उनके पिच्चर भी दिखाया जाते हैं इस तरह हमारी मूवी यहीं खतम होती है यह था हमारा आज का वीडियो आपको एक्स्प्रेशन अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा तो मेक शूर आप इसे लाइक करें शेयर करें अपने फैमिली फ्रेंड्स को सब्सक्राइब करें और कम